नमस्कार, आप सभी का स्वागत है janmat ki pukar में। भाजपा दिल्ली प्रदेश के ओबीसी मोर्चा ने नए प्रवक्ता की घोषणा कर दी है। ओबीसी मोर्चा ने ईश्वर आजाद को अपना प्रवक्ता नियुक्त किया है। प्रवक्ता का पद संभालते ही उन्होंने विपक्ष के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। janmat ki pukar के मुख्य संपादक आर के जायसवाल जी से बातचीत में ईश्वर आजाद ने केजरीवाल सरकार और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
नमस्कार, मैं आर के जायसवाल और आप देख रहे हैं janmat ki pukar। मैं मौजूद हूं त्रिनगर विधानसभा क्षेत्र का श्रीनगर में। ईश्वर आजाद जी को भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चा ने दिल्ली प्रदेश ने प्रवक्ता नियुक्त किया है। कैसे हैं? आपको बधाई बहुत बहुत।
धन्यवाद जायसवाल जी। और मैं सबसे पहले धन्यवाद देना चाहूँगा अपने प्रदेश नेतृत्व को, संगठन को, जिन्होंने मुझे इस लायक समझा कि प्रवक्ता के तौर में मुझे दिल्ली प्रदेश में ओबीसी की आवाज़ को उठाना चाहिए, करना चाहिए।
कब से भारतीय जनता पार्टी से जुड़ाव हो गया था आपका?
देखिए, जुड़ाव तो मेरा संघ प्रवेश जो है उन्नीस सौ सतासी का है। तब मैं सातवीं क्लास में ही पढ़ता था, तब से ही संघ की शाखा में जाना और संघ के कार्यक्रमों में रहना होता था। उसके बाद फिर पढ़ाई के लिए मैं बाहर गया, आया, व्यापार में लग गया, लेकिन अब आपके सामने ही है, तकरीबन दस साल हो गए हैं जिसमें भाजपा से ही सेवा करने का मौका रहता है। संगठन, संघ की दृष्टि से भी जो हमें दायित्व मिलता है, जो काम मिलता है, उसको करते हैं।
सामने लोकसभा चुनाव है, उसके बाद विधानसभा चुनाव भी है। ऐसे समय में आपको दायित्व मिला है, क्या तैयारियां हैं पार्टी की और आपकी?
पार्टी और संगठन की तैयारी बड़ी ही माइक्रो मिनी मैनेजमेंट के हिसाब से है। बूथ लेवल पे, बूथ ले, बूथ लेवल पे तो पिछले चुनाव में रहती थी, अब तो पन्ना प्रमुख और पन्ना प्रमुख में भी उसको पन्ने में भी, पन्ने के भी दो हिस्से हो गए हैं, आगे और पीछे दो प्रमुख हो गए हैं। तकरीबन तीस घरों के ऊपर एक व्यक्ति का काम रहेगा। और मोदी जी ने जिस प्रकार से विकास किया है, सभी लोग मोदी की गारंटी को मानते हैं। तीन चुनाव, तीन प्रदेशों में जो चुनाव हुआ है, इसमें सभी लोग देख भी चुके हैं और विपक्षी गठबंधन में उनको लेकर के कितना भय है, ये भी आप देख रहे होंगे।
आम आदमी पार्टी जनसंवाद कार्यक्रम कर रही है, लोगों से डायरेक्ट बातचीत कर रही है। सरकार जेल से चलाई जाए या इस्तीफा दे देना चाहिए, इस पर लोगों से संवाद कर रहे हैं। भारी भीड़ लग रही है वहाँ पर।
देखिए, ये तो हमारे उसमें नहीं है कि भाई हम उसमें ध्यान इतना ध्यान केंद्रित करें। लोग देख रहे हैं, समझ गए हैं कि ये वो व्यक्ति नहीं है जो ये कहते थे हम गाड़ी नहीं लेंगे, बंगला नहीं लेंगे, हम भ्रष्टाचार नहीं होगा। जो हमारी संवैधानिक संस्थाएँ हैं, ईडी, सीबीआई के ऊपर भी ये लोग उंगली उठाते हैं कि भाई ये लोग सरकार के दबाव में इनको तंग कर रही हैं। लेकिन एक बात बताइए, अगर कोई सबूत नहीं होगा तो भारत की जो न्याय व्यवस्था है, न्याय प्रणाली है, वो इनको कैसे अंदर रख लेगी? सुप्रीम कोर्ट में ये दो साल से सत्येंद्र जैन को के लिए बोल रहे हैं कि जी इनको जमानत दे दो, इनको बरी कर दो, तो वहाँ पर जाकर के तो इनको बच जाना चाहिए था अगर कोई सबूत इनके खिलाफ नहीं होता तो।
केजरीवाल तो Gujrat में जाकर क्या बोल रहे थे कि डर गई है भाजपा आम आदमी पार्टी से, इसलिए हम लोगों पर फंसा रहे हैं केस में, जेल में डालना चाह रहे हैं, बुला रहे हैं इसलिए ईडी के माध्यम से।
तो आप देख सकते हैं कि Gujrat में, मध्य पर मध्य प्रदेश में और राज राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में भी ये लोग केजरीवाल जी गारंटी दे रहे थे और वहाँ पर नोटा से भी कम इनको वोट मिले हैं। एक बात रही बात दिल्ली और पंजाब की, इन्होंने लोगों को बरगला लिया था, वो बरगलाई में आ गए थे। हकीकत अब लोगों के सामने आ चुकी है। आप अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, क्योंकि लोकतंत्र के अंदर पत्रकारिता भी चौथा स्तंभ होता है, उस पे कि क्या दिल्ली में जो शराब बिक रही थी, एक के साथ एक फ्री, दो एक के साथ दो फ्री, और जो इतने ठेके खुल गए थे, क्या वो दिल्ली के भविष्य के लिए, बच्चों के भविष्य के लिए क्या वो सही थे? क्या वो दिल्ली के लोगों की स्वास्थ्य, जो ये विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सेवाएं दे रहे थे, क्या विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सेवाओं में भी शराब जो है हर मोहल्ले में बिकनी चाहिए और एक के साथ एक फ्री होनी चाहिए थी? उसमें उस नीति में इनकी गलती नहीं नहीं थी तो वापस क्यों ली? और वापस ली थी जिस उसके अंदर जो खामियां थी, जो भ्रष्टाचार हुआ था, उसको लेकर के इनके दो दो मंत्री जेल गए, राज्यसभा सदस्य जेल गए। और अभी क्या नाम है, केजरीवाल जी की तैयारी है जो हॉस्पिटल में दवाइयों को लेकर के घोटाला हुआ है। और ये हर हर प्रदेश में जाकर के चुनाव लड़ रहे हैं। दिल्ली की भोली भाली जनता का जो टैक्स का पैसा है, क्या ये उससे चुनाव नहीं लड़ रहे हैं? क्या ये भ्रष्टाचार के द्वारा पैसा नहीं आ रहा है? आप इस बात का सोचिए। और मेरी इस बात को आप के माध्यम से मैं लोगों को कहना भी चाहूँगा कि दो लोगों की स्वास्थ्य का और शिक्षा का इनको इतना ही ख्याल था तो ये जो शराब नीति थी उसको दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके आप सोचोगे तो आपको लगेगा नहीं कि ये जो है बहुत ही गलत काम हो रहा था और भाजपा के द्वारा, भाजपा संगठन के द्वारा विरोध करने पे ये ये शराब नीति वापस हुई है। तो कहीं ना कहीं लोगों को, लोगों का इसको इसमें विश्वास बढ़ा है कि भाई भाजपा और भाजपा का संगठन दिल्ली के विकास के लिए है और पूरा देश, पूरा विश्व आज मोदी जी का गुणगान कर रहा है। उसका कारण सिर्फ विकास और राष्ट्रवादी विचारधारा है। और 22 जनवरी को जो श्री राम मंदिर में प्रभु राम का की स्थापना होने जा रही है, प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, उसके बाद का जो भारत होगा, आप अब उस पर चर्चा करिए तो आपको पता चलेगा कि भारत अब कहाँ पहुँच रहा है और कहाँ पहुँच जाएगा। वो समय बड़ा नज़दीक आ चुका है। 22 तारीख के बाद का जो भारत होगा, एक ये विषय भी आपके बीच, आपके लिए मैं दे रहा हूँ कि 22 जनवरी के बाद का भारत,
माहौल पूरा चेंज हो जाएगा।
माहौल पूरा चेंज हो चेंज हो जाएगा, राममय हो जाएगा। जो राम राज्य की जो कल्पना हम करते थे, जो हम कहते थे, वो हमारे संगठन ने और माननीय मोदी जी ने उस चीज़ को संभव करके दिखाया है। और पूरा संगठन, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी, उसके कार्यकर्ता, विश्व का सबसे बड़ा स्वयंसेवी संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और उसके तकरीबन 100 प्रकल्प इस आयोजन के लिए घर घर जाकर के लोगों को अयोध्या से आए हुए अक्षत दे रहे हैं। लोगों के अंदर उत्साह है। आज की बात मेरी आप रिकॉर्ड करके चलना कि 22 जनवरी 2024 के बाद का जो भारत होगा, उसमें किसी भी प्रकार के ये जो छलावे वाली पार्टियां और ये गठबंधन है, ये नेस्तनाबूद हो जाएंगे।
दोनों पार्टी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी गठबंधन में चुनाव लड़ रही है, ऐसी खबरें आ गई है, फिर माहौल तो बिगड़ जाएगा।
जी। पिछले मैं मैंने पिछले लोकसभा चुनाव के अंदर भी बड़े अच्छे से काम किया है और सारे डाटा रिकॉर्ड मेरे पास हैं। आप मेरे को सात लोकसभा सीटों में से एक लोकसभा सीट ऐसी बताइए जिस लोकसभा के अंदर इन दोनों के चुन इन दोनों के वोट मिलकर भी जीत रहे हो, ये दोनों के वोट मिलकर के भी जीत रहे हो, वो बताइए। और ये वही केजरीवाल है जो भ्रष्ट बता रहा था शीला दीक्षित को, जो भ्रष्ट बता रहा था लालू प्रसाद को, जो भ्रष्ट बता रहा था मुलायम सिंह को, जो भ्रष्ट बता रहा था करुणानिधि को, जो भ्रष्ट बता रहा था बंगाल में इसको ममता दीदी को, किस किस को भ्रष्ट नहीं बताया और आज ये किसके साथ जा कर के हाथ जोड़ करके नहीं खड़ा हुआ, सब लोग समझ गए हैं। और इस प्रकार का गठबंधन तो पिछले चुनाव, लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने भी मायावती जी के साथ किया था कि भाई दलित, मुस्लिम और यादव वोट मिलकर के और उत्तर प्रदेश के अंदर 80 में से 60-65 सीटें जीत जाएंगे। परिणाम आपके सामने था। ऐसा नहीं होता, कभी वोट शिफ्ट नहीं होता, पहली बात। और लोग अभी उसको समझ चुके हैं, सरलता से समझ चुके हैं कि भाई मोदी जी का जो भाव है, कार्य करने की जो शैली है, वो निष्पक्ष के साथ साथ निष्कलंक है, उस पर कोई दाग नहीं है।
केजरीवाल जी कहते हैं कि भाजपा वाले वोट मांग रहे हैं, मंदिर पे मांग रहे हैं, रोजगार पे नहीं मांग रहे हैं, कोई विकास काम नहीं गिना रहे, केवल मंदिर मंदिर गिना रहे हैं।
जायसवाल जी, आप हमारे यहाँ की जो इकोनॉमी है, उसकी जो ग्रोथ है वो विश्व में इस समय सबसे तेज़ी से उभरती हुई है और जो आ, ये 24 है, उनतीस के चुनाव तक देखना दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो जाएगी। क्या वो अर्थव्यवस्था लोन लेकर के हो गई है क्या? किसी से कर्जा लेकर के इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था हो गई है? आप सोचने का विषय है। वो बिना रोजगार के इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था हो गई है। महंगाई दर यूरोप और अमेरिका और अफ्रीका के देशों से यहाँ कम है। चाइना को आज हम दुनिया के अंदर जो है बहुत बड़े स्तर पर मात दे रहे हैं। उनके उनका उनकी विकास दर और जो हमारी विकास दर है, जो पैमाना एक नापने का विश्व स्तर पे आर्थिक क्षेत्र में, व्यापारिक क्षेत्र में जो पैमाना होता है, उस पैमाने के आधार पे आज पूरा विश्व जो है इस प्रकार के रिकॉर्ड मुहैया करा रहा है, जिसमें सीधा दिखता है कि भारत आने वाले वक्त में विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है। और उसके अलावा हमारे प्रधानमंत्री ने विश्व संकट के समय भी जिस प्रकार आगे बढ़ कर के विश्व का सहयोग किया है कोरोना जैसी महामारी में भी, वैसे वैसी मिसाल आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये काम पहले के समय में विकसित देश करते थे। भारत जैसा एक इतनी बड़ी जनसंख्या वाला देश, जिसको कि ये कह, मतलब विपक्षी पार्टियां कहती हैं कि भाई आज हम हमारा में कर्जा बढ़ गया है, वो लोग पूरे विश्व में इतना सहयोग कैसे कहाँ कर पाते थे। आज दुनिया हमारे को सहायता के लिए भी देख रही है, मध्यस्थता के लिए भी देख रही है, चाहे वो रूस यूक्रेन का युद्ध हो, चाहे फ़लस्तीन इजराइल का युद्ध हो, चाहे जी ट्वेंटी को लेकर के जो ये जी सेवन बना था, जी ट्वेंटी में जो नेतृत्व भारत ने और मोदी जी ने किया है, उसको पूरा दे पूरी दुनिया देख रही है और देश में बड़े उत्साह का माहौल है। तीनों चुनाव आप देख चुके हो, तीनों चुनावों में जिस प्रकार एक तरफा जीते हैं वो लोगों का सीधा सीधा संदेश है। और लोकतंत्र में तो जनता ही मालिक होती है और जनता ने देखा है तभी ये सब आया है। और बड़ी ही सहजता के साथ मैं कह रहा हूँ कि हमारा नारा अब की बार 400 पार है लोकसभा में, कम से कम साढ़े तीन सौ से 400 के बीच में सीटें कम से कम आ रही हैं और 400 पार भी हो जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं।
तो हमारे साथ बात कर रहे थे नवनियुक्त प्रवक्ता ओबीसी मोर्चा दिल्ली प्रदेश के ईश्वर आजाद जी। मिलते हैं किसी और खबरों के साथ। नमस्कार। अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।